हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सरकारी प्रवक्ता भर्ती 2024 बिल्कुल परमानेंट पोस्ट रहने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ, यहाँ पर Advertisement नेम जो आप देखेंगे, Uttarakhand special subordinate education lecturer group C services general and women branch exam 2024। आप लोगों को बता दूँ कि इसमें जो है पोस्ट ग्रेजुएट के साथ में बीएड, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपकी क्या परसेंटेज रही है वो मैटर नहीं करता। आपने सेकंड डिवीज़न पास किया है, फर्स्ट डिवीज़न पास किया है, केवल पोस्ट ग्रेजुएट आप सब्जेक्ट में हो और बीएड, बस इतना ही इसमें चाहिए। इसमें जो है जो वुमेन कैंडिडेट हैं वो जनरल ब्रांच और वुमेन ब्रांच दोनों में अप्लाई कर सकती हैं। सबसे अच्छी बात जो है वुमेन कैंडिडेट के लिए ये रहेगी। ग्रुप सी की पोस्ट है, Advertisement डिटेल में है, तो इसमें आप कैसे देखेंगे, यहाँ पर पब्लिक, पब्लिश जो डेट है वो 18/10/2024 है, एंडिंग डेट 7/11/2024 है। इसमें जस्ट आगे ही व्यू पर दिया है, इस पर आप क्लिक कर लेंगे, ठीक है। जो डिसेबिलिटीज़ आइडेंटिफिकेशन कैटेगरी है तो उनके लिए आप लोगों को इस पर जाना होगा। यहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन है, इसी के आगे क्लिक here, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब डिटेल में Advertisement देख लेते हैं। अब इसमें जो है जो सामान्य शाखा के 550 पद हैं, इसमें आप विषय देख लें कौन सा विषय है। अगर आपका विषय है तो अंत तक वीडियो के बने रहें। हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, गणित, जीव विज्ञान, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र, कला, वाणिज्य, कृषि शास्त्र, ठीक है। और इसमें रिक्तियों की संख्या, ये कुल रिक्तियों की संख्या है। इसमें जनरल कैटेगरी के अलग हैं, ईडब्ल्यूएस के, अनुसूचित पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति, तो इनमें डिवाइड किया गया है। पूरी पीडीएफ फाइल जो है एक ही वीडियो में कवर कर पाना संभव नहीं है, क्योंकि 140 पेजेस की ये पूरी पीडीएफ फाइल है। आप लोगों को लिंक शेयर कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप पूरी पीडीएफ फाइल जो है पढ़ेंगे, अपना सब्जेक्ट देखेंगे, कैटेगरी वाइज जो है कितने पद हैं वो सारी चीज़ें देखेंगे। सामान्य शाखा के बाद जो है महिला शाखा के कुल जो है 63 पद हैं। इसमें कौन सा विषय है, तो इसमें भी जो है हिंदी, इंग्लिश, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, गणित, जीव विज्ञान, नागरिक शास्त्र, इतिहास, अर्थशास्त्र, भूगोल और गृह विज्ञान। सामान्य शाखा और महिला शाखा दोनों में सब्जेक्ट अलग हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसा ना सोचें कि महिला शाखा में ये पद है, सामान्य शाखा आपने देखा ही नहीं और उसमें आपका पद है और आप पुरुष अभ्यर्थी हैं। और महिला शाखा में भी जो है कैटेगरी वाइज जो है इनको बांटा गया है। ये चीज़ मैंने आप लोगों को थंबनेल में बता ही दी। प्रवक्ता पद का नाम है माध्यमिक शिक्षा विभाग, 613 कुल पद, 550 पद सामान्य शाखा और 63 महिला शाखा के। सैलरी लेवल 8 के अकॉर्डिंग पद का स्वरूप जो है परमानेंट भी है और अराजपत्रित अस्थायी भी है। पेंशन योजना तो रहेगी। आयु सीमा 21 से 42 वर्ष है। अब देख लेते हैं अनिवार्य शैक्षिक योग्यता। तो प्रवक्ता समाजशास्त्र, भूगोल, अर्थशास्त्र, इतिहास, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, गणित, अंग्रेजी, इसके लिए जो है यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट आप हों, किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं।
एलटी डिप्लोमा या बीएड किए हुए हैं, ठीक है। तो पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड, चाहे किसी भी सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन करना चाहें, बस इतना ही मांगा है। और परसेंटेज भी नहीं बताई है इसमें कि आपकी जो है पोस्ट ग्रेजुएशन में इतनी परसेंटेज होनी चाहिए, कितनी भी हो, फर्स्ट डिवीज़न है आपकी, सेकंड डिवीज़न है। आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर, क्योंकि वैकेंसी जो है कहाँ से जारी की गई है, वैकेंसी उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार के द्वारा जारी की गई है, ठीक है। और विज्ञापन प्रकाशन की तिथि जो 18 अक्टूबर 2024 है। पहले शॉर्ट नोटिस आया था, बट आप लोगों को डिटेल नोटिस जैसे ही जारी हुआ, थोड़ा सा लेट हुआ और वीडियो बन गया। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो लास्ट डेट है वो सात नंबर नवंबर है, तो आप आराम से जो है भर सकते हैं, ठीक है। परीक्षा शुल्क सात नवंबर 2024 तक रहेगा। यहाँ पर जो भी फीस ली जा रही है तो वो भी ज़्यादा नहीं है। ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन परिवर्तन करने की तिथि 19 नवंबर 2024 से 28 नवंबर 2024। जो भी महत्वपूर्ण चीज़ होंगी वो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी इस वीडियो में, बाकी आप खुद से पढ़ना ज़रूरी है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट जो हैं, आवेदन की अंतिम तिथि तक जो है उनका ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र वैध होना चाहिए। अभ्यर्थी एक से अधिक शाखा तथा विषयों हेतु आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, जिसके लिए अभ्यर्थी को एक ही ऑनलाइन आवेदन करना है। पुरुष अभ्यर्थी केवल सामान्य शाखा और महिला अभ्यर्थी दोनों शाखाओं हेतु ऑनलाइन आवेदन कर सकती हैं। तो इसमें महिला कैंडिडेट के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, सामान्य शाखा में भी आवेदन कर सकती हैं और महिला शाखा जो है उसमें तो कर ही सकती हैं। अब यहाँ पर एग्जाम्पल दे दिया है, जैसे कि आपको दो सब्जेक्ट के लिए आवेदन करना है तो उसके लिए जो है एक ही ऑनलाइन आवेदन करना होगा। जैसे कि यदि एक सामान्य श्रेणी की महिला अभ्यर्थी प्रवक्ता हिंदी शुल्क डेढ़ सौ रुपये लगेगा और अंग्रेजी के लिए भी आवेदन करना चाहती है तो इसमें डेढ़ सौ रुपये लगेगा। तो एक ही आवेदन पत्र आप भरेंगे, लेकिन शुल्क कैसे रहेगा, यहाँ पर तीन सौ रुपये आपका लगेगा, ठीक है। एक बार इसको थोड़ा सा और समझें यहाँ से। दोनों विषयों हेतु अनिवार्य शैक्षिक अर्हता धारित अगर करती हैं, जैसे कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों के लिए आपको भरना है, वो दोनों शाखाओं, सामान्य शाखा और महिला शाखा के उक्त विषयों हेतु आवेदन करती हैं, तो उसे दोनों शाखाओं हिंदी और अंग्रेजी, सामान्य शाखा और महिला शाखा के लिए प्रोसेसिंग शुल्क के अतिरिक्त निर्धारित शुल्क अलग-अलग आपको देना होगा। तो ये डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये तो आपके रहेंगे ही, और दूसरा महिला शाखा के लिए आप अगर करती हैं तो इसमें भी डेढ़ सौ डेढ़ सौ आपके रहेंगे, क्योंकि आप दोनों शाखाओं में आवेदन कर रही हैं, दोनों में हिंदी इंग्लिश है, ठीक है। तो इसमें जो है आपको छः सौ रुपये आपके यहाँ पर लगेंगे। ठीक है, तो ये समझ में आया होगा। रिक्तियों का विवरण जो है बता दिया है। तो जो भी इंपॉर्टेंट बात होती है मैं आप लोगों को वीडियो में क्लियर करती हूँ और लिंक ज़रूर शेयर किया जाता है ताकि अगर कोई भी डाउट है तो आप बिल्कुल देख सकते हैं। भारत का नागरिक हो तो इस सेवा में किसी भी पद के लिए ये सीधी भर्ती है, यानी कि एक एग्ज़ाम। सीधी भर्ती का मतलब होता है एक एग्ज़ाम और आपका सिलेक्शन। और यहाँ पर अभ्यर्थी विज्ञापन का सम्यक रूप से अवलोकन करने हेतु आयोग की website P S C dot U K dot government dot in, बस गूगल पे आप सर्च कर लें या फिर आप लोगों को लिंक तो दिया ही जाएगा कि कैसे जो है फिल करना है वो आपको यहाँ से देखना होगा। शुल्क जो है यहाँ पर देखें आप, जो जनरल कैटेगरी है तो आवेदन शुल्क जो है डेढ़ सौ रुपये है, प्रोसेसिंग शुल्क टैक्स जो है बाईस तीस पैसा है और कुल शुल्क जो है आपका ये लग रहा है वन सेवेंटी टू तीस पैसा। ठीक है, तो ये आप देख लें, ज़्यादा फीस तो नहीं है, बिल्कुल आपको ज़रूर फॉर्म भरना चाहिए आपका अगर सब्जेक्ट है। काफ़ी बड़ी जो है पीडीएफ फाइल है। यहाँ आप देख लें कि जो यहाँ पर सिलेक्शन रहेगा तो परीक्षा योजना दी गई है, स्क्रीनिंग परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप जो है आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा, शिक्षण अभिरुचि एवं सामान्य अध्ययन डेढ़ सौ प्रश्नों की संख्या, अधिकतम अंक डेढ़ सौ, दो घंटे का समय। फिर जो है सब्जेक्ट वाइज आपका जो है पेपर होगा जिसमें प्रश्नों की संख्या 200 होगी, अधिकतम अंक 200 होंगे और तीन घंटे का समय। ठीक है, लिखित परीक्षा हेतु जो है विषय सूची जो सब्जेक्ट हैं जो आपको बता दिए हैं और इनका जो है पूरा सिलेबस बिल्कुल कंप्लीट सिलेबस दिया हुआ है। तो 140 पेजेस लास्ट तक जो है सब्जेक्ट वाइज सिलेबस दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। जो भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करेंगे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, PermanENT vacancy है। PermanENT vacancy के नोटिफिकेशन बहुत ही जो है कम देखने को मिलते हैं और अगर वैकेंसी आती है तो कुछ कैंडिडेट के तो सब्जेक्ट ही नहीं मिलते हैं। तो ऐसे में अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल फॉर्म अप्लाई करें, ज़्यादा फीस भी नहीं है। Thank you.